नोतपा आसमान से बरस रही आग। मनोहरपुर से हमारे संवाददाता कृष्ण कुमार वर्मा की रिपोर्ट। नौतपा में सूर्यदेव ने रौद्र रूप दिखाना शुरू कर दिया। सूर्य के रोहिणी नक्षत्र में प्रवेश करने के साथ ही चिलचिलाती धूप और गर्म हवा के थपेड़ों से आमजन परेशान है। दोपहर में मनोहरपुर सहित आसपास के क्षेत्र में गूगल पर देखने पर तापमान 43 डिग्री के पार पहुंचा। वहीं सुबह तेज हवाएं चली। नोतपा के दूसरे दिन सुबह होते ही सूर्य की किरणें आग उगलना शुरू कर रही है, जिससे शाम को भी मौसम ठंडा नहीं हो रहा है। इधर तेज धूप के चलते दोपहर बारह दशमलव तीन शून्य बजे से ही बाजार की सड़कों पर वाहनों की आवाजाही कम रही। दुपहिया वाहन चालक लोग मुंह पर रुमाल, गमछा, हेलमेट पछनकर कर धूप से बचाव करते नजर आए। वहीं दुकानदार भी लू के थपेड़ों से परेशान नजर आए। ग्रामीण महिपाल सिंह गुर्जर एवं रविवार बेनीवाल ने बताया कि छत पर रखी पानी की टँकियों में पानी उबला हुआ आ रहा है। दोपहर में चली लू के थपेड़ों से पशु पक्षी भी खासे परेशान नजर आए। लोग भीषण गर्मी में कूलर पंखे की रफ्तार बढ़ाने के साथ ही पेय पदार्थों का सेवन अधिक कर रहे हैं। लोग शीतल पेय और ज्यूस, छाछ, राबड़ी का सेवन कर शरीर के ताप को नियंत्रण में करने का प्रयास कर रहे हैं। भीषण गर्मी और कमरे के भीतर उमस ने लोगों का जीना मुहाल कर दिया है। इधर इलेक्ट्रॉनिक की दुकानों पर कूलर पंखे की बिक्री हुई। कूलर बनाने वाले अर्जुन लाल बेनीवाल ने बताया कि गर्मी के चलते कूलर बनाने शुरू कर दिए हैं। अभी कूलर की बिक्री सामान्य है।